jdu के प्रधान महासचिव KC Tyagi जी हमारे साथ हैं। सर, rahul gandhi अब भी लगातार विदेश में सरकार पर हमला बोल रहे हैं, बता रहे हैं देश की डेमोक्रेसी को खतरा है।
देखिए, जो लो-, अलोकतांत्रिक रुझान देश में बिल्डअप हुए हैं, ये पहला मौका नहीं है। इंदिरा जी के शासनकाल में अटल बिहारी वाजपेयी जी, जॉर्ज फर्नांडीज साहब और दूसरे नेता देश में और विदेश में विपक्ष की जो दबती हुई आवाज़ है उस पर भी, जो अनडेमोक्रेटिक ट्रेंड्स हैं उस पर भी, प्रेस पर की जा रही जो निरंकुशता है उस पर भी सवाल उठाते थे, देश के अंदर भी देश के बाहर भी। इसमें कुछ गलत नहीं।
केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू जी हैं, उन्होंने rahul gandhi पर हमला बोला है और उनको कहा है कि बाहर के लोग नहीं जानते लेकिन देश के लोग जानते हैं कि वो पप्पू हैं।
मुझे राजनीति के गिरते हुए स्तर की चिंता है। हम लोगों के समय में कोई केंद्रीय मंत्री इस तरह के वक्तव्य नहीं देते थे। मुझे अफसोस है कि एक केंद्रीय वक्तव्य, केंद्रीय मंत्री ने इस तरह का हल्का और, अ, स्तरहीन कमेंट किया।
अगर देखें तो जम्मू कश्मीर में सरकार हमेशा यह दावा करती है कि वहाँ हालात सुधर रहे हैं, लेकिन अभी भी वहाँ पर दो आतंकी पकड़े गए हैं और उनके पास से भारी गोला बारूद बरामद हुआ है।
दावा तो यही था कि आर्टिकल 370 समाप्त करने के बाद घुसपैठियों की आवाजाही, आवाजाही बंद होगी, कश्मीरी पंडितों का पलायन बंद होगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा। हो इसके विपरीत रहा है। ना लॉ एंड ऑर्डर ठीक है, ना विकास की गंगा बही है, ना नागरिकों का आना जाना, पाकिस्तानी नागरिकों का, घुसपैठियों का आना जाना कम हुआ है और कश्मीरी पंडितों का पलायन जस का तस।
पंजाब सरहद पर एक घुसपैठ की कोशिश की गई है जिसको हमारे जो, अ, हमारी जो एजेंसियां हैं, हमारी जो बीएसएफ है, उसने नाकाम किया है।
सेना का शौर्य और पराक्रम भी नई गाथा सीमाओं की, सरहदों की सुरक्षा की लिख रहा है। हम उनको सलाम करते हैं।
अमे-, अ, एक अमेरिका की रिपोर्ट आई है इंटेलिजेंस की, जिसमें यह कहा गया है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में, अ, मिलिट्री, अ, ऑपरेशन हो सकता है, भारत की तरफ से जो, अ, अ, फौजी हमला हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से जिस तरीके की बार-बार, अ, घुसपैठ कराने की कोशिश की जाती है वो काफ़ी खतरनाक है।
भारत मानता है कि युद्ध आखिरी विकल्प है, लेकिन अपनी सीमाओं की सुरक्षाओं के लिए और किसी ब-, बड़ी घुसपैठ को रोकने के लिए सेना जो कदम उठाएगी हम उसके साथ हैं।
कैमरामैन हरीश के साथ खुर्रम शहजाद, News18 Delhi.